Dosto आप देख सकते हैं ये वो पेपर है जो मैंने अपने Ms Word में टाइप किया हुआ है। सो dosto आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से अपने Ms Word में किसी भी तरह का जो hindi का paper type करना हो वो किस तरह से कर सकते हैं। इसमें मैंने आपको जीरो लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक जो भी paper type करना होता है वो बताया है। Dosto video को आगे तक जरूर देखिएगा। चलिए बिना देर की इस video को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर dosto मैंने जो अपना एम एस ऑफिस है यहाँ पर ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर हम अपना जो पेपर है यहाँ पर टाइप करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं dosto hindi का paper type करने वाला हूँ, english का या फिर मैथ का पेपर है तो हम आगे आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं उनमें बताएंगे। तो यहाँ पर आपको hindi का paper type करना है। सबसे पहले आपको जो अपना एम एस ऑफिस है यहाँ पर ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको जो अपना पेज है उसका सेटअप कर लेना है। जैसे dosto आप ज़्यादातर जो मार्केट में आपको जो अपना paper type करना है सबसे पहले आपको अपना जो पेज सेटअप है कर लेना है। यहाँ पर आपको ए फोर साइज ले लेना है। तो यहाँ पर आपको जाना है पेज लेआउट में। पेज लेआउट में जाने के बाद यहाँ पर आपको जो भी पेज सेटअप का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर dosto आपको अपना पेज सेटअप के ऑप्शन में चले जाना है। तो यहाँ से मैं dosto जो अपना पेज का साइज है यहाँ पर साइज में जाना है। साइज में जाने के बाद आपको यहाँ से ए फोर साइज जो है सेलेक्ट कर लेना है। ए फोर साइज सेलेक्ट करने के बाद जो आपका पेज है वो यहाँ पर जो ए फोर साइज का हो चुका है। इसके लिए dosto आपको इसका प्रीव्यू देखना है तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एफ टू दबाना है। उसके साथ आप देख सकते हैं ये आपका पेज है। इस तरह से जो भी आप इसका जो टाइप करेंगे वो आपके जो पेज है उसी पर आएगा। ए फोर का साइज हो चुका है। तो सबसे पहले आपको जो अपना पेज है जो सेट कर लेना है। तो यहाँ पर आपका जो ए फोर साइज है वो यहाँ से सेट हो चुका है। उसके बाद dosto दूसरी बात आती है कि अगर आपको जो अपना पेपर है इस पर कोई भी बॉर्डर लगाना है तो आपको बॉर्डर लगा दीजिए। तो यहीं से जो पेज लेआउट है इसी ऑप्शन में ऐसे जो आपको एक पेज बॉर्डर का ऑप्शन मिल जाता है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपना बॉर्डर लगा देना है। तो जैसे ही dosto आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपके सामने इस तरह का एक नया टैब ओपन होगा। यहाँ से आपको अपना बॉर्डर लगा देना है। तो मैं यहाँ से बॉर्डर लगा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर इस वाले बॉर्डर को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से ओके कर देना है। जैसे ही आप यहाँ से ओके कर देंगे तो आपका जो पेज है उस पर इस तरह का जो बॉर्डर है यहाँ से लग जाता है। तो जैसे dosto बॉर्डर लग जाता है, आपने अब जो अपना दूसरा काम भी यहाँ से पूरा कर लिया है और आपका जो पेज है वो भी सेट हो चुका है। इसके बाद dosto आपकी जो अपनी लैंग्वेज है वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। तो जैसे मेरी अभी यहाँ पर टाइम न्यू रोमन लैंग्वेज है, क्योंकि आपको जो अपना स्कूल का नाम है वो english में टाइप करना रहेगा, तो यहाँ से आप टाइप कर देना है। उसके बाद जो आपकी लैंग्वेज का जो फॉन्ट का साइज़ है वो यहाँ से जो अपना पहले आप जो स्कूल का नाम डालेंगे उसमें आपका जो साइज़ है फॉन्ट का साइज़ बड़ा रहना चाहिए। उसके बाद उसके लिए dosto यहाँ से आप उसका साइज़ करीब ट्वेंटी तो कर लीजिए, ट्वेंटी टू रखने दीजिए। ट्वेंटी टू रखने के बाद यहाँ से आपको जो स्कूल का नाम है वो टाइप कर लेना है। तो जो भी आपका स्कूल का नाम हो वो यहाँ से आप टाइप कर लेना है। इसके बाद जो आपका कीबोर्ड है वहाँ पर आपको जो अपना कैप्स लॉक है वो ऑन कर, ऑन कर लेना है। इससे dosto क्या होगा, जो भी आप नाम टाइप करेंगे तो वो यहाँ से कैपिटल लेटर में लिखा जाएगा। तो मैं यहाँ पर अपना जो स्कूल का नाम है वो टाइप कर देता हूँ।
स्कूल का नाम टाइप करने के बाद आप जिस भी सब्जेक्ट का जो पेपर है वो टाइप कर रहे हैं वो सब्जेक्ट दे दीजिए। तो मैं यहाँ से जो सब्जेक्ट है वो यहाँ से दे देता हूँ। तो मैं यहाँ पर सोशल साइंस का पेपर है वो टाइप कर रहा हूँ। सोशल साइंस लिखने के बाद यहाँ से जो भी आप क्लास का, जिस क्लास का आप पेपर टाइप कर रहे हैं वो यहाँ से आपको क्लास दे देनी है। तो मैं यहाँ पर क्लास सिक्स का पेपर टाइप कर रहा हूँ तो मैं यहाँ से क्लास सिक्स लिखूँगा। क्लास सिक्स लिखने के बाद दोस्तों आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ए दबाना है। अब कंट्रोल ए से क्या होगा, जो भी आपने यहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है वो सारा सेलेक्ट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल ए दबाता हूँ। कंट्रोल ए दबाने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ई दबाना है। और कंट्रोल ई दबाने के बाद जो भी आपने टाइप किया वो यहाँ से सेंटर में हो जाएगा। अगर आप शॉर्टकट की से ना करना चाहें, माउस से करना चाहें, तो यहाँ पर एक छोटा सा ऑप्शन रहता है कंट्रोल ई का। जैसे आप इस पर थोड़ा सा अपना माउस रखेंगे तो यहाँ से कंट्रोल ई लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। इस पर क्लिक कर देना है, लेकिन इससे पहले आपको इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो जो भी आपने यहाँ पर लिखा हुआ आपका स्कूल का नाम वो यहाँ से सेंटर में हो जाएगा। सेंटर में हो जाने के बाद आपको यहाँ पर अपना जो कर्जर है वो यहाँ से लास्ट में लेके आना है। उसके बाद आपको एंटर दबाना है। एंटर दबाने के बाद आपको कंट्रोल एल दबाना है। कंट्रोल एल से क्या होगा कि जो भी आपका कर्जर यहाँ पर सेंटर में है वो लेफ्ट की साइड यहाँ की इधर की साइड हो जाएगा। या तो आप कंट्रोल एल दबाइए कीबोर्ड से, या फिर आप माउस से करना चाहें तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद भी आपका जो कर्जर है यहाँ से लेफ्ट की साइड आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको लिखना है जो भी आपका टाइम रहेगा पेपर का। तो यहाँ पर टाइमिंग पेपर की रहेगी वो ढाई घंटे की है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ दो घंटा तीस मिनट। उसके बाद दोस्तों आपको टैब प्रेस करना है। टैब प्रेस करने के बाद करीब आपको चार से पाँच बार टैब प्रेस करना है और आपका जो कर्जर है यहाँ से राइट साइड की तरफ लेके आना है। यहाँ पर आपको जो आपके मैक्सिमम मार्क हैं वो यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद जो आपका यहाँ पर टाइम और जो मार्क लिखे हुए हैं इनको आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ से इनका जो साइज है ट्वेंटी टू से ट्वेंटी रख दीजिए, यहाँ पर एटीन रख दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो आपका कर्जर है राइट साइड में लेके आना है लास्ट में। उसके बाद आपको एंटर दबा देना है। जैसे ही आप एंटर दबाएंगे उसके बाद आपको जो इक्वल आपका जो सिंबल है इक्वल वाला बटन आपको तीन बार प्रेस करना है। उसके बाद आपको एंटर दबा देना है। तो जैसे ही आप एंटर दबाएंगे तो आपके सामने एक छोटा सा जो लाइन है वो ड्रॉ हो जाएगा। अगर आप इस तरह से ड्रॉ ना करना चाहें शॉर्टकट की से तो आप यहाँ से इंसर्ट में जाइए। इंसर्ट में जाने के बाद यहाँ पर आपको शेप्स में जाना है और यहाँ से आप जो भी लाइन ड्रॉ करना चाहें वो यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं। शिफ्ट के साथ आप इस लाइन को ड्रॉ कीजिए तो यहाँ से ये लाइन बिल्कुल सीधी ड्रॉ होती है। अगर आपको इसका जो वेट बढ़ाना है तो यहाँ से थोड़ी इसकी जो लाइन है वो मोटा कर दीजिए।
इसका थोड़ा सा बोल्ड कर दीजिए। यहाँ से जो भी आप इसका लाइन का वेट कर रखना चाहें वो रख सकते हैं। तो आप इंसर्ट में जाकर भी इस लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं, नहीं तो आप शॉर्टकट की से भी कर सकते हैं। तो शॉर्टकट की से भी हमने जो लाइन ड्रॉ की हुई है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। अब आपको यहाँ से आपका जो पेपर है यहाँ से टाइप कर देना है। तो पेपर टाइप करने के लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन लिखना है। उसके लिए आपको हिंदी का पेपर है, हिंदी टाइप करना है तो यहाँ पर आपको अपनी जो लैंग्वेज है वो यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो होम टैब में आपको जो लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ से मेरी जो इंग्लिश की लैंग्वेज है यहाँ से, तो मैं यहाँ से हिंदी का लैंग्वेज रख, कृतिदेव टेन है मेरी जो हिंदी की लैंग्वेज है टेन रखूँगा। अगर आप शॉर्टकट की से करना चाहें तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डी दबाना है। कंट्रोल डी दबाने के बाद आपको यहाँ पर आपको कृतिदेव टेन टाइप कर देना है, उसके बाद ओके कर देना है। तो यहाँ से शॉर्टकट की से भी आप कर सकते हैं। शॉर्टकट की दोस्तों हमारे जो कंप्यूटर है इसमें बहुत ही अहम भूमिका निभाती हैं, तो आपको शॉर्टकट की भी अच्छी तरह से याद होनी चाहिए। तो अब यहाँ पर अपना जो क्वेश्चन है यहाँ पर टाइप कर देना है। तो आपको अपने कीबोर्ड से अल्ट की को होल्ड करके रखना है और जीरो एक सौ अट्ठासी दबाना है। उसके बाद जो आपका ओपन ब्रैकेट है वो यहाँ से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर का टाइप कर देना है। जैसे ही आप का टाइप करेंगे उसके बाद आपको अल्ट की फिर से होल्ड करना है और अल्ट के साथ जीरो एक सौ नवासी टाइप करना है, तो आपका जो ब्रैकेट था वो यहाँ से क्लोज हो जाएगा। उसके बाद आपको टैब दबाना है, सिर्फ एक बार टैब दबाना है, जिससे आपका कर्जर एक सही दिशा में बिल्कुल जो भी आपका स्पेस रहेगा उसे अच्छी तरह से मैनेज कर पाएगा। तो यहाँ पर आपको एक बार टैब दबाना है और यहाँ से जो भी आपका क्वेश्चन है यहाँ से लिख देना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, जैसे निम्नलिखित प्रश्नों को हल कीजिए। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको एंटर दबाना है। एंटर दबाने के बाद जो आपका कर्जर है, जो क्वेश्चन नंबर का पहले का का लिखा हुआ है यहाँ पर आ जाएगा। तो उसके लिए आपको एक बार टैब फिर से प्रेस करना है। जैसे ही आप टैब प्रेस करेंगे तो जो भी आपने हिंदी लिखना चालू किया था यहाँ पर आपका जो कर्जर है वहाँ पर ऑटोमेटिक पहुँच जाता है। क्योंकि दोस्तों टैब की से क्या होता है कि जो आपका कर्जर है जैसे ही आप टैब की दबाते हैं तो उसको पता रहता है, उसका जो स्पेसिंग है वो मैनेज कर लेता है कि आपको टैब किस जगह पर ले जाना है, उसको ऑटोमेटिक मालूम पड़ जाता है। तो आपके टैब की है, इसका यूज कीजिए। जैसे आप टैब की दबाएंगे तो आपका जो कर्जर है वो सही दिशा में पहुंच जाएगा। यहाँ पर आपको क्वेश्चन टाइप करना है। तो क्वेश्चन टाइप करने के लिए यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर वन लिखना होगा। तो यहाँ पर मैं वन लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर डॉट लगा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक बार फिर से टैब प्रेस करना है। जैसे ही आप टैब प्रेस करेंगे तो यहाँ से जो आपकी नंबरिंग है वो ऑटोमेटिक यहाँ से सेलेक्ट हो जाती है टैब दबाने के बाद। यहाँ से आप देख सकते हैं जो आपका नंबरिंग का ऑप्शन था यहाँ से हाईलाइट हो चुका है। तो यहाँ से आप अपने जो क्वेश्चन थे यहाँ से टाइप कीजिए।
तो जैसे आपका जो क्वेश्चन टाइप हो जाए उसके बाद आपको एंटर दबाना है। तो ऑटोमेटिक जो आपकी नंबरिंग थी यहाँ से चालू रहेगी। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका जो सेकंड नंबर था वो यहाँ से टाइप हो चुका है। तो यहाँ से आपका जो दूसरा क्वेश्चन है टाइप कर देना है। जैसे आपके जो क्वेश्चन है यहाँ से टाइप हो जाते हैं तो आपको जो आपका सेकंड ऑप्शन है उसका खा टाइप करना है। तो यहाँ से जब आप एंटर दबाएंगे तो यहाँ से नंबरिंग चालू होगी। तो आपको बैक स्पेस तीन बार प्रेस करना है। तो मैं यहाँ पर बैक स्पेस को तीन बार प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद जो आपका कर्जर था, जो आपका का लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर जो वन है आपका, तो उसके जो भी नीचे आ जाता है। तो यहाँ पर आपको खा टाइप करना है। तो अल्ट की को होल्ड करके रखिए। उसके बाद आपको जीरो एक सौ अट्ठासी टाइप करना है और यहाँ से आपको खा टाइप कर देना है। उसके बाद जो उसका ब्रैकेट है उसको क्लोज कर देना है। तो जीरो एक सौ नवासी कीजिए। दोस्तों वैसे आपको हिंदी टाइपिंग तो आती रहेगी, तो इस तरह से आप टाइप कर लीजिए। उसके बाद आपको फिर से टैब दबाना है। टैब दबाने के बाद जो भी आपका जो सेकंड क्वेश्चन में आपको जो निर्देश टाइप करना चाहें वो कर दीजिए। जैसे मैं यहाँ पर कर देता हूँ, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जैसे आप एंटर दबाएंगे उसके बाद आपको टैब दबाना है। टैब दबाने के बाद जो आपका कर्जर है यहाँ से जो भी आपका रिक्त स्थान लिखा हुआ है जहाँ से आपने टाइप किया है यहाँ पर ऑटोमेटिक पहुँच जाता है। तो यहाँ से आप क्वेश्चन नंबर वन टाइप कीजिए। उसके बाद आपको फिर से एंटर टैब दबाना है। जैसे आप टैब दबाएंगे जो आपकी नंबरिंग है ऑटोमेटिक यहाँ से फिर से स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ से आप जो भी रिक्त स्थान थे वो यहाँ से आपने जो भी टाइप कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ से डॉट डॉट का जो निशान है वो लगाना है और यहाँ से इसको शिफ्ट की को दबाइए और आपका जो लेफ्ट एरो है उस लेफ्ट एरो की को यहाँ से प्रेस कीजिए और इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से कंट्रोल सी कीजिए तो यहाँ से ये कॉपी हो जाएगा। अब इसका फ़ायदा आपको आगे मालूम पड़ेगा। तो यहाँ से आपको राइट एरो की दबानी है, इसको सेलेक्ट को हटा देना है। इसके बाद आगे टाइप कीजिए। दोस्तों आपका जो टाइप हो जाए उसके बाद आपको एंटर दबाना है। तो यहाँ से नंबरिंग ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो यहाँ से आपको फिर से अपना जो दूसरा क्वेश्चन है यहाँ से टाइप करना है। अब दोस्तों जैसे यहाँ से आपको जो डॉट डॉट यहाँ से लगाना है तो आपको फिर से डॉट डॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको कंट्रोल we कर देना है। तो आपका जो यहाँ से टाइम सेविंग भी हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो आपने यहाँ से कॉपी किया था वो यहाँ से आपको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ से आपका जो टाइम था वो आपकी बेसिकली दो से या तीस सेकंड जो भी आपकी लगेंगे वो यहाँ से बच जाएंगे। आपको सिर्फ कंट्रोल we दबाना है और यहाँ से आपको फिर से टाइप कर देना है।
आपको फिर से एंटर दबाना है। आपको नंबरिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से ऑटोमेटिक आ जाएगी, मैंने आपको पहले भी बताया है। फिर से आपको डॉट डॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको कंट्रोल भी दबाना है। तो इस तरह से आपको जो भी आपके क्वेश्चन थे यहाँ से टाइप कर लेना है। अब आपको यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो टाइप करना है। तो यहाँ से आपको बैक स्पेस दबाना है, तीन बार आपको बैक स्पेस दबाना है। उसके बाद जो आपका कर्जर था वो यहाँ से आपको जो भी क्वेश्चन थे यहाँ से उनके सामने आ जाता है, उनके जस्ट नीचे आ जाएगा। तो यहाँ से आपको जो तीसरा क्वेश्चन था गा यहाँ पर टाइप करना है। तो आपको कीबोर्ड पर अल्ट की होल्ड करके रखना है और आपको अल्ट के साथ जीरो एक सौ अट्ठासी दबाना है और उसके बाद जीरो एक सौ नवासी यहाँ से क्लोज आपका जो ब्रैकेट है हो जाता है। अब आपको यहाँ से फिर से टैब दबाना है तो जो आपका कर्जर था यहाँ से उसकी नंबरिंग के नीचे आ जाता है। जो भी आपका तीसरा निर्देश था यहाँ से टाइप कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ से एंटर दबा देना है। एंटर दबाने के बाद आपको फिर से टैब दबाना होगा। जैसे ही आप टैब दबाएंगे जो आपका कर्जर था यहाँ से बिल्कुल आपके जस्ट नीचे आ जाता है नंबरिंग के। तो यहाँ से नंबर वन टाइप करना है हमको। नंबर वन टाइप करने के बाद आपको फिर से टैब दबाना है, जिससे आपका जो कर्जर था वो यहाँ से थोड़ा सा आगे चला जाए। जैसे आप टैब दबाएंगे यहाँ से आपकी जो नंबरिंग थी ऑटोमेटिक यहाँ से सेलेक्ट हो जाती है। अब यहाँ से आप टाइप कर सकते हैं। यहाँ से आपको एंटर दबाना है। एंटर दबाने के बाद यहाँ से आपकी जो नंबरिंग थी वो यहाँ से चालू हो जाएगी, लेकिन हमको नंबरिंग नहीं करनी है। तो यहाँ से मैं बैक स्पेस दबाऊंगा, मैं का लिखूंगा क्योंकि मुझे उस तरह से टाइप नहीं करना है। मुझे यहाँ पर जो भी तीन ऑप्शन यहाँ पर लिखने हैं, का लिखा हुआ है यहाँ पर आपका ब्रैकेट भी लगा सकते हैं। तो ब्रैकेट यहाँ पर मैं लगा देता हूँ, ब्रैकेट से यहाँ पर सही से मालूम पड़ जाएगा। उसके बाद आपको टैब दबाना है तो आपका जो कर्जर था थोड़ा सा आगे हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। यहाँ पर फिर से आपको टैब दबाना है, दो बार टैब दबा दीजिए। उसके बाद यहाँ पर खा लिख दीजिए और यहाँ से आपको फिर से टैब दबाना है। उसके बाद फिर से आपको टैब दबाना है दो बार। उसके बाद यहाँ पर गा टाइप कीजिए, आपको फिर से एक बार टैब दबाना है और यहाँ पर लिख दीजिए। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है। उसके बाद आपको एंटर दबाना है। तो जैसे ही आप एंटर दबाएंगे तो आपका जो कर्जर था यहाँ से का के नीचे आ जाएगा। लेकिन हमको जो अपना दूसरा जो भी क्वेश्चन था यहाँ पर टाइप करना है। तो यहाँ पर एक बार आपको बैक स्पेस दबाना है। एक बार बैक स्पेस दबाने के बाद आपको फिर से एक बार टैब दबाना है। तो जैसे ही आप टैब दबाएंगे तो जो आपका नंबरिंग था वहाँ पर आपका कर्जर यहाँ से आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको दूसरा क्वेश्चन टाइप करना है तो यहाँ पर टाइप कीजिए। उसके बाद फिर से आपको टैब दबाना है। तो यहाँ से आपकी नंबरिंग यहाँ से ऑटोमेटिक स्टार्ट हो चुकी है। तो यहाँ से आपको जो दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद आपको एंटर दबाना है। एंटर दबाने के बाद आपको बैक स्पेस दबा देना है, क्योंकि बैक स्पेस से जो यहाँ से जो नंबर टाइप हुआ था वो यहाँ से हट जाता है। तो यहाँ से आपको फिर से का खा गा टाइप कर देना है। तो यहाँ से मैं सिंपली यहाँ से सेलेक्ट करूँगा का को और यहाँ से कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो आपका जो भी टाइम था वो यहाँ से सेव हो जाएगा। और यहाँ से आपको एक बार टैब दबाना है और यहाँ पर आपको लिख देना है, से टैब दबाना है।
उसके बाद यहाँ से आपको पेस्ट कर देना है। तो जैसे आप पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर कट जो टाइप हुआ था यहाँ से पेस्ट होगा, लेकिन आपको एक बार जो आपकी लेफ्ट एरो की है उसे दबाना है और इसका को बैक स्पेस से हटा देना है और यहाँ पर आपको खा टाइप कर देना है। उसके बाद आपको एरो की फिर से एक बार दबानी है और एक बार टैब दबाना है। तो आपका जो कर्जर था यहाँ से थोड़ा आगे हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ से टैब दबाना है, यहाँ पर गा टाइप कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ से ब्रैकेट बंद कर देना है। उसके बाद आपको टैब दबाना है और इसके बाद यहाँ पर लिख देना है आपको। तो यहाँ से आपको फिर से जैसे आपका टाइप हो जाता है क्वेश्चन, यहाँ से एंटर दबाना है। तो आपका जो कर्जर था यहाँ से नंबरिंग के नीचे आएगा, लेकिन आपको बैक स्पेस दबाना है। बैक स्पेस दबाने के बाद जो आपका कर्जर था यहाँ से जो आपके पहले पॉइंट थे यहाँ से जो क्वेश्चन के, वहाँ पर आपका कर्जर पहुँच जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो भी अगला क्वेश्चन है वो यहाँ पर टाइप करना है, तो यहाँ से कर लीजिए। पर मैं टाइप कर देता हूँ, मैं यहाँ से ब्रैकेट ओपन करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं अगला जो घा लिखूँगा यहाँ पर। उसके बाद आपको फिर से टैब दबाना है। उसके बाद यहाँ पर लिख, मैं यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन है मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। उसके बाद आपको एंटर दबाना है और यहाँ से आपको एक बार टैब प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ से आपको नंबरिंग देना है। तो यहाँ, यहाँ से बैक स्पेस दबाना है, अगर दो बार टैब आपको से दब जाता है तो यहाँ से मैं नंबरिंग टाइप कर देता हूँ। उसके बाद एक बार टैब दबाना है और यहाँ से मैं आपका जो क्वेश्चन है यहाँ से टाइप कर देता हूँ। आपको यहाँ से जो भी आपके क्वेश्चन थे यहाँ से टाइप कर देना है। तो इस तरह से यहाँ से जो आपका पेपर है ऐसे टाइप हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका पेपर है किस तरह से टाइप हुआ है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा और यहाँ पर कमी रह चुकी है। जैसे आपके जो क्वेश्चन थे यहाँ पर जो पहला निर्देश देने वाले, तो यहाँ पर इनको आपको बोल्ड कर देना है। तो इनको आपको सेलेक्ट करना है और कंट्रोल बी दबा देना है, जिससे आपके जो क्वेश्चन थे यहाँ से बोल्ड हो जाएंगे। तो आपको देख सकते हैं कितना यहाँ से सही से दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ से आपको इनको सभी को कंट्रोल बी से को सेलेक्ट करना है और कंट्रोल बी से यहाँ से इनको बोल्ड कर देना है। तो मैं यहाँ पर इनको बोल्ड कर देता हूँ। जो आपका पेपर था यहाँ से टाइप हो चुका है। अगर आपको अपने जो पेपर है उसका प्रिंट प्रीव्यू देखना है तो आपको कंट्रोल के साथ एफ टू प्रेस करना है और आप जो आपका पेपर है उसका प्रीव्यू देख सकते हैं। ये इस तरह से आपका जो पेज है उस पर इस तरह से प्रिंट होगा जब आप इसको प्रिंट करेंगे। तो आप देख सकते हैं आपका किन कितनी आसान तरीके से जो आपका पेपर है यहाँ से टाइप हो चुका है। तो इस तरीके से बिल्कुल आसान तरीके से आप अपने पेपर को टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ, आप कोई भी पेपर हो हिंदी का या english का, वो यहाँ आसानी से यहाँ से टाइप कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए दोस्तों और आपके जो ज़रूरतमंद मित्र हैं उनके साथ भी शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. Radhe Radhe.